इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी एम बेटा एच्टी पचास टैबलेट एर का इस्तेमाल हाइपटेंशन यानि की उच्छ रक्चाप के इलाज में किया जाता है जब कोई एक दवा प्रभावी नहीं होती है उस थ भावना बढ़ाता है एम बेटा एच्टी पचास टैबलेट एर को भूजन के साथ या बिना भूजन के और रात में बार बार पेशाप करने से बचने के लिए हो सके तो सुभा लिया जाता है डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं तब तक इसे लेते रहें भले ह ही आपको ठीक लगे तो भी इस दवा को अपने आप से बंद न करें क्यूंकि उच्छ ब्लड प्रेश के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती बिगर सकती है नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना अपने वजन को कम करना और स्वस्थ डाइट खाना आपके ब्लड प्रेश को नियंतरित करने में भी मदद करेगा इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें नौसिया, कॉंस्टिपेशन, डाइरिया, और फटीग आ सम कॉमन साइड एफेक्ट्स अगर इन में से क प्रेश घटने के कारण चकर या सिर्दर्द की समस्या हो सकता है, इसलिए बैठने के बाद धीरे-धीरे उठें या गारी न चलाएं। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किड्नी में कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। गर भवती या स्तनपान कराने वाल महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तिमाल high blood pressure या हिरदय के इलाज के लिए किया जाता है। आपको अपना blood pressure, kidney function, blood sugar stir और salt का stir जैसे potassium या magnesium को नियमित रूप से चेक करना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि यह दवा ठीक से काम कर रही है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।